गाइज अगर आप अपने विंडोज़ को अपडेट कर रहे हो और अपडेट करने के दौरान किसी तरह का भी आपको प्रॉब्लम शो हो रहा है, एरर शो हो रहा है, या आप अपडेट कर रहे हो और आपका जो विंडोज़ अपडेटिंग प्रोसेस है वो स्टक हो गया है, 0% में स्टक हो गया है या 3% या 9% या 10% में स्टक हो गया है, या आपका विंडोज़ अपडेट होता है लेकिन आपको किसी तरह का चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलता है।
तो गाइज विंडोज़ से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम आ रहे हैं उन सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको यहाँ पे फाइव प्रोसेसेस बताऊंगा और आपको उन सभी प्रोसेसेस को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और यहाँ पे किसी भी प्रोसेस को यहाँ पे मिस नहीं करना है और आपको इस वीडियो को कम्प्लीटली होल वॉच करना है। और गाइज जैसे मान के चलिए आप, आपका जो ये प्रॉब्लम है अगर पहला प्रोसेस से सॉल्व नहीं होता है तो आप यहाँ पे सेकंड प्रोसेस को अप्लाई कर सकते हैं। अगर सेकंड प्रोसेस से अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आप वहाँ पे थर्ड प्रोसेस को अप्लाई कर सकते हैं। मैंने मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे मैं जितनी प्रोसेसेस बताऊंगा यहाँ पे किसी न किसी एक से आपका ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। और गाइज अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पे भी क्लिक कर ले, क्योंकि मैं अपने चैनल पे बहुत सारे प्रॉब्लम के रिगार्डिंग सॉल्यूशन से रिलेटेड वीडियो वगैरह मैं डालता रहता हूँ और बहुत सारे इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग भी मैं वीडियो वगैरह डालता रहता हूँ जो आपके काम में आएगा। और गाइज अगर आपके लैपटॉप में अगर आपके कंप्यूटर में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो और मैं कोशिश करूँगा कि उस प्रॉब्लम के रिगार्डिंग आपको जल्दी से जल्दी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ। तो गाइज जैसे मैं आपको यहाँ पे पहला प्रोसेस बताता हूँ कि पहला प्रोसेस में आपको करना क्या है। पहला प्रोसेस में आपको अपने विंडोज़ के स्टार्ट मेन्यू में जाना है और यहाँ पे आपको अपने विंडोज़ के सेटिंग्स में चले जाना है। विंडोज़ के सेटिंग्स में आने के बाद और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको सर्च बार दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पे टाइप करना है ट्रबल सूट सेटिंग। जैसे आप यहाँ पे नीचे की ओर देखोगे आपको यहाँ पे ट्रबल सूट सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको इस ऑप्शन पे चले जाना है। और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको एडिशनल ट्रबल शूटर्स का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस ऑप्शन में भी चले जाना है। और यहाँ पे आने के बाद और आप यहाँ पे जैसे देखोगे कि यहाँ पे आपको Windows Update का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे आप यहाँ पे नीचे की ओर देखोगे resolve problems that prevent you from updating Windows, जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो आपको करना क्या है कि आपको इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको रन दी ट्रबल शूटर का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस पे क्लिक कर कर आपको अपने विंडोज़ को ट्रबल शूट करना है। मैंने विंडोज़ से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होगा वो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। और सॉल्व होने के बाद आपको करना क्या है कि आपको अपने विंडोज़ को एक बार दोबारा से आपको अपडेट करने की कोशिश करना है, मैंने ट्राई करना है और आपको चेक करना है कि वो प्रॉपर तरीके से अपडेट हो रहा है कि नहीं। अगर इनकेस अगर आपका तब भी अपडेट नहीं हो रहा है या कुछ प्रॉब्लम आपको वहाँ पे शो हो रहा है तो अब मैं आपको यहाँ पे सेकंड प्रोसेस बताता हूँ, तो आप जाकर अब सेकंड प्रोसेस को अप्लाई कर सकते हैं। तो सेकंड प्रोसेस में आपको करना क्या है कि सेकंड प्रोसेस में आपको अपने विंडोज़ के स्टार्ट मेन्यू में आना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है रन और आपको यहाँ पे अपने रन प्रोग्राम को ओपन कर लेना है। रन प्रोग्राम को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे रन में एक कमांड को आपको टाइप करना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे services dot M S C, तो आपको इस कमांड को आपको टाइप करना है। जैसे मैं यहाँ पे आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ, services dot M S C, तो आपको इस कमांड को यहाँ पे टाइप करना है और इसे ओके करना है।
और आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। तो आपको अब करना क्या है कि आपको इसे डाउनवर्ड की ओर स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है Windows Update. जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे Windows Update का आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको इसके प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। जैसे मैं इसके प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ Windows Update के, और यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे आपको स्टार्टअप टाइप में करना क्या है कि यहाँ पे आपको मैनुअल से आपको इसे ऑटोमेटिक कर देना है। और यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक का दो ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो आप दोनों में से किसी को भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। और सिलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है कि अब आपको इसे अप्लाई कर देना है, देन ओके कर देना है। और आपको करना क्या है कि अब वापस से आपको इस Windows Update वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे राइट क्लिक करना है। और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे रीस्टार्ट को आपको यहाँ पे एक बटन शो हो रहा होगा, तो आपको इसे रीस्टार्ट भी कर लेना है। और जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे रीस्टार्ट का जो प्रोसेस है यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। और जो रीस्टार्ट का प्रोसेस है मैं आपको बता दूँ वहाँ पे कुछ कुछ लोगों का कुछ मिनट का भी टाइम लग जाता है। जैसे मेरे यहाँ तो कुछ सेकंड में हो गया है, कुछ कुछ लोगों का मिनट में भी हो जाता है। तो आपको पेशेंस रखना है और उसको कम्प्लीटली कर लेना है। और इसे करने के बाद अब आपको इसे क्लोज करना है और आपको अब फिर से ट्राई करना है कि आपका जो विंडोज़ है वो प्रॉपर तरीके से अपडेट हो रहा है कि नहीं। अगर इनकेस अगर अपडेट नहीं होता है तो आप अब यहाँ पे थर्ड प्रोसेस को भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं आपको थर्ड प्रोसेस अब मैं आपको बताता हूँ। थर्ड प्रोसेस में आपको करना क्या है कि आपको अपने विंडोज़ के स्टार्ट मेन्यू में जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है CMD। और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको CMD आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। तो आपको करना क्या है कि आपको अपने CMD को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की हेल्प से आपको इसे ओपन कर लेना है। जैसे मैं इसे ओपन करता हूँ और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा जो कमांड प्रॉम्प्ट है CMD जो है यहाँ पे कंप्लीटली ओपन हो चुका है। अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे एक कमांड टाइप करना है। जैसे मैं आपको एक कमांड बताता हूँ, S F C space slash scan now. आपको यहाँ पे ये कमांड को टाइप करना है। जैसे मैं आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देखोगे S F C space slash scan now, आपको ये कमांड को टाइप करना है। और ये कमांड को टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे इंटर प्रेस करना है और आपका यहाँ पे जो सिस्टम है वो यहाँ पे स्कैन होने लगेगा। मैंने यहाँ पे स्कैनिंग से related यहाँ पे प्रोसेस होगा और आपके विंडोज़ में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम होगा, कोई भी फाइल करप्टेड होगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो रिपेयर होना स्टार्ट हो जाएगा। और रिपेयर होने के बाद जो आपका सिस्टम है वो प्रॉपर वे में वर्क करेगा। और उसके बाद आप चाहे तो आप इसे अपने विंडोज़ को अपडेट करके देख सकते हो कि आपका जो विंडोज़ है वो प्रॉपर तरीके से अपडेट हो रहा है कि नहीं। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा वेरिफिकेशन हो रहा है, सिस्टम स्कैनिंग वेरिफिकेशन, और यहाँ पे 4% यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होगा। यहाँ पे आपको कुछ मिनट का आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, तो आपको यहाँ पे पेशेंस रखना है और यहाँ पे इस वेरिफिकेशन को कंप्लीट कर लेना है। और कंप्लीट करने के बाद जो आपका विंडोज़ में जिस भी तरह का प्रॉब्लम होगा वो प्रॉब्लम आपका SOLVED हो जाएगा। और उसके बाद आप विंडोज़ को अपडेट करके चेक देख सकते हो, चेक कर सकते हो कि वो प्रॉपर तरीके से अपडेट हो रहा है कि नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं इसे क्लोज कर देता हूँ क्योंकि मुझे आपको और भी आगे प्रोसेस बताना है। और इसे कंप्लीट कर लेने के बाद और आपको अपने विंडोज़ को अपडेट करना है। अगर इनकेस तब भी अपडेट नहीं होता है तो अब मैं आपको यहाँ पे फोर्थ नंबर प्रोसेस बताता हूँ कि फोर्थ नंबर प्रोसेस में आपको करना क्या है। फोर्थ नंबर प्रोसेस में आपको करना है कि आपको अपने स्टार्ट मेनू में जाना है और यहाँ पे वापस आपको CMD को ओपन करना है और वो भी रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की ही हेल्प से। जैसे मैं यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की हेल्प से ही ओपन कर रहा हूँ।
तो फोर्थ नंबर प्रोसेस में जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको एक कमांड दिख रहा होगा, जैसे आप यहाँ पे देखोगे net stop W U A U S E R V. तो आपको इस कमांड को अपने कमांड में, अपने कमांड प्रॉम्प्ट में आपको टाइप करना है। और आप चाहे तो आप यहाँ पे अपने वीडियो को पोस्ट करके भी आप टाइप कर सकते हो, या आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और जैसे मैं इस कमांड को मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी डायरेक्टली कॉपी कर सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ से डायरेक्टली कॉपी कर देता हूँ, यहाँ पे मैं टाइप नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप चाहे तो आप टाइप कर सकते हैं। और इसे कॉपी करने के बाद अब मैं यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया है। जैसे जूम भी कर दे रहा हूँ, जैसे आप यहाँ पे कमांड आप यहाँ पे देख सकते हो, net N E T net space stop space W U A U S E R V. आपको इस कमांड को टाइप करना है और आपको यहाँ पे इंटर प्रेस करना है। और यहाँ पे जो आपका विंडोज़ है उसका यहाँ पे सर्विस आपका यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे विंडोज़ का सर्विस यहाँ सक्सेसफुली स्टॉप हो चुका है। और अब आपको करना क्या है कि स्टॉप करने के बाद अब आपको करना क्या है कि आपको अपने दिस पीसी में चले जाना है। मैंने अपने विंडोज़ के दिस पीसी में, और यहाँ पे आपको अपने सी ड्राइव में जाना है। सी ड्राइव में आने के बाद आपको यहाँ पे विंडोज़ वाले फोल्डर में चले जाना है। विंडोज़ के फोल्डर में आने के बाद अब आपको करना है क्या कि जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन का आपको यहाँ पे एक फोल्डर देखने को मिलेगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आप करना क्या है कि आपको इस फोल्डर को फाइंड आउट करना है। फाइंड आउट करने के बाद आपको इस फोल्डर को ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको बहुत सारा फाइल और फोल्डर आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। अब आपको करना क्या है कि आपको अपने डेस्कटॉप पे एक फोल्डर क्रिएट करना है। जैसे मैं यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ मैं अपने डेस्कटॉप पे, और यहाँ पे इसका नेम यहाँ पे टास्क दे देता हूँ। यहाँ पे मैं इसका नेम टास्क दे दिया हूँ। अब आपको करना क्या है कि जो यहाँ पे सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पे फोल्डर और फाइल यहाँ पे शो हो रहा है, उन सभी को यहाँ पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे राइट क्लिक कर कर आपको इसे कट कर लेना है। कट कर लेना है। अब यहाँ पे इस वाले टास्क वाले फोल्डर में ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इसे पेस्ट कर देना है। Then continue. तो यहाँ पे जितना फोल्डर ऑफ फाइल था यहाँ पे पेस्ट हो चुका है और मैं इसे क्लोज करता हूँ। और यहाँ पे सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन में अब मेरा यहाँ कोई फाइल नहीं है। अब आपको करना क्या है कि आप आपको इसे क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद अब आपको यहाँ पे इस कमांड प्रॉम्प्ट में एक और आपको यहाँ पे कमांड आपको यहाँ पे टाइप करना है। अब क्या कमांड टाइप करना है जैसे मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको net space start space W U A U S E R V, अब आपको ये कमांड को आप यहाँ पे जैसे कॉपी करना है या आप टाइप भी कर सकते हो।
और मैं यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे कमांड देख सकते हो, मैं यहाँ पे जूम भी किया हूँ। नेट स्टार्ट, जैसे आप यहाँ net space start space W U A U S E R V, तो इसे टाइप करना है। अब यहाँ पे इंटर प्रेस करना है और जो यहाँ पे आपका Windows Update का जो सर्विस था वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा सक्सेसफुली। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, पहले यहाँ पे स्टॉप हो गया था। स्टॉप होने के बाद सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन फोल्डर से वहाँ पे जितनी भी फाइल है, जितने भी फोल्डर हैं, आपको वहाँ से उसे हटा लेना है। हटाने के बाद यहाँ पे अब आपको इसे वापस से स्टार्ट कर देना है अपडेट सर्विस को। अब आपको करना क्या है कि अब आपको ये कर लेने के बाद आपको अपने विंडोज़ को अपडेट करके देखना है कि वो प्रॉपर तरीके से अपडेट हो रहा है कि नहीं, माने वहाँ पे जो भी प्रॉब्लम आ रहा है वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। इस इन केस अगर इसके बाद भी अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो अब मैं आपको फिफ्थ नंबर प्रोसेस बताता हूँ कि फिफ्थ नंबर प्रोसेस में आपको करना क्या है। फिफ्थ नंबर प्रोसेस में भी जैसे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मेरे नोटपैड में आपको यहाँ पे आ, तीन यहाँ पे आपको कमांड दिख रहा होगा, थ्री कमांड आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो आपको करना क्या है कि आपको इन सभी कमांड को एक एक करके यहाँ से कॉपी करना है, या आप टाइप भी कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ और मैं ये सभी कमांड को मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी डायरेक्टली कॉपी कर सकते हो। और करने के बाद आपको यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ये फिफ्थ नंबर प्रोसेस हो रहा है जैसे जो मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको यहाँ पे अपना सिस्टम का हेल्थ को चेक करना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे हेल्थ चेक का यहाँ पे कमांड है, इसे करने के बाद यहाँ पे इंटरफेस करना है और इसे करने के बाद फिर आपको यहाँ पे ये सेकेंड वाला आपको यहाँ पे कमांड शो हो रहा होगा स्कैन हेल्थ का, तो आपको फिर इसे यहाँ पे टाइप करना है अपने कमांड प्रॉम्प्ट में, जो ये सेकेंड नंबर आपका जो ये कमांड है। इसे करने के बाद फिर उसके बाद आपको यहाँ पे थर्ड नंबर ये कमांड को यहाँ पे यहाँ पे टाइप करना है अपने कमांड प्रॉम्प्ट में। जैसे आप पहले टाइप कर रहे थे सिंपली आपको उसी तरह का टाइप करना है। आप चाहे तो कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। और इसे करने के बाद और आपको चेक करना है कि आपका विंडोज़ जो है वो अपडेट हो रहा है कि नहीं, उन्हें चेक करना है। अगर इन केस अगर in case fifth number process से भी आपका ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, तो अब मैं आपको एक लास्ट प्रोसेस भी एक और बता देता हूँ। सिक्स नंबर प्रोसेस को भी मैं एक ऐड कर देता हूँ। तो सिक्स नंबर प्रोसेस में आपको करना है क्या है कि आपको अपने सिस्टम को रीस्टोर करना है। रीस्टोर कैसे करना है जैसे मैं आपको बताता हूँ, आपको स्टार्ट मेनू में जाना है और यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल आपको यहाँ पे टाइप करके सर्च करना है और आपको अपने कंट्रोल पैनल को ओपन कर लेना है। और आप देखोगे यहाँ पे कंट्रोल पैनल कुछ इस तरह इंटरफेस शो हो रहा है। अगर इनकेस अगर आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे व्यू बाय कैटेगरी का ऑप्शन यहाँ सेलेक्टेड है, तो आपको इसे लार्ज आइकन्स कर लेना है। लार्ज आइकन्स करने के बाद आपको यहाँ पे रिकवरी का यहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो आपको इस रिकवरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे ओपन रीस्टोर का आपको यहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको अपने सिस्टम को रिस्टोर करना है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे। और जिन लोग को मालूम नहीं कि रिस्टोर करने से क्या होता है, तो मैं उन लोग को बता दूं कि रिस्टोर करने से क्या होगा कि आपका जो सिस्टम है वो एक दो दिन पीछे चला जाएगा, मैंने पास्ट में चला जाएगा। अगर इनकेस आपके विंडोज़ से या कोई भी फाइल वगैरह है वो आज करप्ट हुआ है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आज हुआ है, तो दो दिन पीछे वो प्रॉब्लम नहीं था, तो आपका सिस्टम दो दिन पीछे जाएगा, पास्ट में जाएगा, तो एज इट इज़ वैसा ही हो जाएगा जैसा पहले था। अगर आपका जो करप्ट नहीं हुआ होगा आपका फाइल तो वो आपका करप्ट नहीं होगा। अगर आप एक दो दिन पीछे करोगे, जितना भी दिन भी आप पीछे करोगे, यहाँ पे डेट शो होता है, तो आपको यहाँ पे उस हिसाब से यहाँ पे डेट को सेलेक्ट करना पड़ता है, डेट और टाइम को सेलेक्ट करना पड़ता है, और उस डेट और टाइम के अकॉर्डिंग ही आपका जो सिस्टम है वो उतने दिन आपका पीछे चला जाता है, रिस्टोर हो जाता है, और जो आपका जो प्रॉब्लम होगा वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको इसे नेक्स्ट करना है, और जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा डेट शो हो रहा है, तो अभी फिलहाल यहाँ पे मेरा एक सिंगल यहाँ पे ही डेट शो हो रहा है। अगर आपका यहाँ पे थ्री टू फोर और भी आपको यहाँ पे डेट शो होता है तो आपको करना क्या है कि आज के डेट के नियरली, जो टुडे जो आज डेट है, आज के डेट के नियरली जो भी डेट यहाँ पे शो हो रहा है आपको उस डेट को सिलेक्ट करना है, और उस डेट को सिलेक्ट करने के बाद आपको इसे नेक्स्ट करना है, और यहाँ पे आपको अपने सी ड्राइव को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे फिनिश करना है। आपका जो सिस्टम है वो रिस्टोर होना स्टार्ट हो जाएगा, और रिस्टोर होने के बाद जो आपका ये प्रॉब्लम होगा, आपके सिस्टम में किसी तरह का प्रॉब्लम होगा, तो वो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। और गाइज अगर आप अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल को फॉलो नहीं किए हो, ज्वाइन नहीं किए हो, तो जल्दी से जाकर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं वहाँ पर भी बहुत सारा वीडियो कंटेंट और बहुत सारा इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर वगैरह मैं वहाँ पर डालता रहता हूँ जो आपके काम में आएगा। और आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाकर मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then and bye bye. और एक बात और, सब्सक्राइब बटन पे दो तीन फैट लगा दीजिएगा जिससे सब्सक्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।